कोई कावे रागे ना दे पे दिवो भाद कर नहीं हर हर भी जैरा मुराचे जिनायंतर कपड विकार है दिना रोए क्या केचे हर भरता सब किच जानदा सिर रोग हत दे जै जिना नानक पुर्मुख गिर्दा सुद्ध है खार भगत खार लीजें सिख पंथ दे महान गुर्मत तात बेता कैनी ते करनी दे पूरे परचारक पाइस पाई गुर्दाह जी ने अपनिया वारा अंदर एक पंगती लिखी है बाबा देखे त्यान तार जालती सब प्रिथवी देस आई बाबा देखे त्यान तार दे अर्थ ने के सत्गरु गुर्णानक देवजी महराजी ने दुनिया दे मनुखता दे सोच अते सुबाओ दा बड़ा गेरा अदेयन कीता एक पासे ओ लोग जो राजसी शक्ती दे नशे विच दुनिया नू ते मनुखता नू गुलाम करना चौंदे सन दूसरे पासे ओ जना ने तारम दे वरके विच तारमिक प्रवाब विच दुनिया नू गुलाम करन दे यतन कीते सत्गुरु जी ने दोना नूँ चैलंज कीता जे कोई राजसी शक्ती दे आसरे हकूमत दे नशेविच मनुखता नूँ आपने अधीन करना चाउंदा है ते ओ भी जुल्म करन ते तुल जानदा है जे कोई तार्मी मनुख कर्म कांड दे आसरे तर्मदा परभाव पाके दुनिया नूँ आपने गुलाम करना चाउंदा है ते ओ कर्म कांड पाखंड आदिक नू बदावा दे रहा है सत्गुरु जी ने इना नूँ चैलंज कर दे आ पावन पवित्तर गुर्बानी अंदर मनुखता दे ले इस दाहत देन लगया बड़ी ने तड़क और उच्ची आवाज विच बंगारिया आज दे इस शलोक अंदर सत्गुरु जी ने बड़ा कमाल दा एक नक्षा पेश कीता एक पासे ओ लोग जिनना ने हिंदु मत दे तारनी खत्रियानू अपने हकूमत दे नशे विच गुलाम करके अपने नौकर चाकर लाया ते दूसरे पासे कर्म कांडा विच फसे हुए ए लोग राजसी हकूमत दे जल्म नूँ चैलंज ना करके अपने आपनू उना मतावक टाल दे पेने सत्गरु जी ने बड़ी गैरी चोट मारी है आओ पहला शलोक सरवन करिये जी लोक महला पहला गूब रामन को कार लावो गूबर तर्ण ना जाई तो ती तिका तै जब माली तान मलेचा खाई अंतर पूजा पड़े कतेबा संजम तुरका पाई छोड़े ले पक्खंडा नाम ले जाई तरंदा सत्गुरु जी दे समय हिंदू तर्म अंदर चार तरान दी श्रेणियां मेच मनुखनू बंड़े आ गया से एक श्रेणी सी ब्रह्मन दूसरे खतरी तीसरे वैस ते चोथे सूदर पिशली पौड़ी दे नाल अंकित कीते हुए श्रुका अंदर सत्गुरु जी ने ब्रह्मन नू मखातवों के एगल कैसी प्यारिया कर्म कान दे आसरे किसे दी सोच नू गुलाम बनाउन दी निती तर्मनी कहलाउन दी जदों भी मनुख तर्मदे तात सदानतां तो पासे चले आ जानदा है तर्मदे मेन प्रिंसिपल नू समझदा नहीं और जीवन विच तार्दा नहीं उस वेले कर्म कान दे जनम लेंदा है वितर गुर्बानी दा फैंसल है कर्म तर्म पाखंड जो दीसा है तिन जम जागाती लूट है जो कर्म तर्मदे विच पाखंड आजावे पाव तर्मदे कर्म करदियां भी अंदर हुमें पैदा हो जावे वास्तवक वे चित हुमें नू मारन दी एको एक दवाई है इलाज है तर्मी हो जाना और नाम जबके हुमें दानाश करना पर जे तर्मदे कर्म कीते हैं हुमें पैदा हो जावे ति फिर बचा के में होवे सत्गरु जी ने चोट मारी सी कर्म कांड छड़न दी इस शलोक अंदर केंदेने के सत्गरु सचे पात्षा ने एक दर्यादे किनारे ते बैठे हुए एक खत्री नू देखे है जो उस वेले जिना दी हकूमत सी उना नू मलेश केंदा सी के ए मेले लोक ने मेली सोच वाले ने एक पासे उना नू मलेश केंदा सी ते दूसरे पासे उना दी नौकरी भी करदा सी एदी डियोटी लगी सी के जो भी दर्याद पार करेगा किस्ती दे विच बैठेगा उस दे कोलों टैक्स लेना और टैक्स लेके सरकार दे खजाने विच पेजना एना नू मसूलिये भी कह दिन्दे सी कह दिन्देने के एक ब्राह्मन ओदे कोल गव सी ओ गव समेत द्रयातो पारोना चोंदा सी ए प्यारा वीर उसनू कह रहे है ब्राह्मन जीओ पहला टैक्स देओ तो अड़ा आपना भी इस गव दा भी फिर लंगण दे मांगा सत्गुरु सचे पात्षा इसनू बड़े गवनल देख दे पहे ने ओ ब्राह्मन दे कोल टैक्स देन वास्ते तान नहीं सी मरामन रुक गया हुण गव आखर कार पशु है इसने गोबर कीता है इस मसूलिये ने गव दे गोबर दे नाल आपना चुला उसनू पोचा दे के साफ कीता है पाप वितर मनेया सत्गुरु जी ने की देखिया के सरकारी मलाजमों के हकूमत दी अदेनगी कर देयां उन्ना वाले इसने निले वस्तर भी पहने होईने ते उन्ना दे डार बे चाके पह बे चाके एक कुरान श्रीफ भी पढ़ लेंदा गुर्बानी दा सिदात है जिस दे हिर्दे विच गुर्बानी दा बीज प्रभु प्यार दा रंग चाड़ देवे जिस दे अंदर गुर्बानी दी चेतना आजावे उस जीवन दी अवस्था गुरुत एक बहादर सभजी महराजी ने नौवे सत्गुरु जी ने श्लोका अंदर अंकित कीती है पै काहूं कादेत नह नह पै मानत आन कहो नानक सनरे मना ग्यानी ताहे वक्यान ग्यान वान मनुख ओ है जो ना किसे तो डरदा ओवे ते ना किसे नो ड्राउन दी इच्छा रखदा ओवे जो किसे तो डर गया ओ भी अदूरा है जो किसे नो ड्राउना चांदा है ओ भी अदूरा है ड्राउन वाला भी सदा चिंता विचरबेगा डर्नबाला भी चिंता विचरवेगा सत्ग्रु जी ने देखिया के ए हकूमत दी अदिनगी करके डर्दा होया कुरान श्रीफ भी पड़दा है अपने तार्मदे तार्मिक गरांथ अंदर लोक के पड़दा पे है सत्ग्रु जी ने असनों मखातव हो के कुछ विचारां कीती है ओए सशलोक अंदर अंकित ने सत्ग्रु केंदे प्यारे या गवू ब्राह्मन काव कर लावा हो गोबर तरनना जाई तुम ब्राह्मन नू उच्छा मन के दर्या पार करनदा हो दे तो कार नाम टेक्स दे तो टेक्स लेना चाउना है ते गवू नू पवितर मन दे गवू दे गोबर दे नाल ए चुला चौका जेड़ा है इसनू लिप पोच के समझ दे पवितर हो गया प्यारया गवू तों भी टेक्स लेनदा पे है जे ब्राह्मन ते गवू तो टेक्स लेना है ते गवाल सुन ला है ए गोबर दे पोचेने तेनू पार नी लोना तेरे जीवन दावदार नी होना सत्गरू केंदे मैं देखदा पे है तो टी टिक्का ते जप माली ताहन मलेच शां खाई तो टी भी पैनी होई है टिक्का भी लाया होई है हत्वेच नाम जपण वाली माला भी है पर जिननू तो मलेच केंदा पे है उनना दे ताहन देन आला अपना जीवन ते परिवार्दा रिजगार चलोंदा पें अंतर पूजा पड़ हैं कतेबा संजम तुर्कां पाई तु मोके दी हकूमत तो डर्दा होया जिनना तुर्कानू एक एंदा पें मलेश हन उना दी मर्यादा अंसार पावो ना दी दीनगी विच नौकरी करदा पें अंदर शुप के अपने तार्मिक गरंथ पड़ दा हैं और उना नू खुश करन वास्ते उना दे तार्मिक गरंथ भी पड़ी जा रहे हैं सत्गरु केंदे छोड़ी ले पाखंडाज मनुखनू कदे भी दो रूपनी तार्न करने चाहिए दे जो अंदरों हूर है बारों हूर है लंबा समा कदी भी काम्याब नी हो सकेगा संसार अंदर चाती मार लेनी जीवन विच शिखरा ओ शुंदे ने तरक्या ओ पौंदे ने सफलता हुना दे पैर चुम दिया जीड़े अंदरों ते बारों एक हूंदे ने जो अंदरों हूर है बारों हूर है ओ आजनी काल कालनी परसों एक ना एक दिन जरूर डुब जाएगा पाखंड केंदे ने विखावा करनू अंदरों तर्मी नहीं पर तर्मी होंदा विखावा कर रहे है अंदर चूट है सचा होंदा विखावा कर रहे है जो अंदर नहीं है वो विखावा कर रहे है जो विखा रहे है वो अंदर नहीं है इसनू केंदे पाखंड सत्ग्रु केंदे प्यारिया छोड़ी ले पाखंडा नाम लया जाहें तरंदा वाहिग्रु परमेशरदा नाम जब के ही संसार दे रसांतों बाच के प्रबूदी याद वेच पेज सकता है अगले शलोक अंदर हुन सत्ग्रु जी जेड़ी हकूमत तो स्वेले जुल्म कर रही है उन्हानों भी चैलेंज कर देने से रूहे जमीन ते एको एक महा पुर्ष रहबरी अगमी जगत गुरु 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 नानक देव जी महराज आये ने जेड़े ना किसे तो डरे ने ना किसे दे अगे चुके ने ना कदी जिंदगी बिच उना ने सुदानतानाल सम्झा होता कीता है बाबर बरगे जरवानयानू भी सत्गुरु गुरु नानक देव जी महराज जी ने चैलेंज भी कीता वंगारिया भी आओ पहला अगला शलोक सर्वन करिये उसनाल पौडी अंदर सत्गुरु जी गुर्मत दा सदानत साधे सनमुख साधे ते बक्षिश करनंगे महला पहला मान सखाने करे निवाज छुरी वगाइन तिन गल ताग तिन कर प्रह्मन पूरे नाद उनाप्लियावे ओई साधु कूडी राज कूडा वपार पूड पूड करे आहार सर्म तर्म का तेरा दूर नानक कूड रहा पर पूड मथेट का तेर तोती का खाई हाथ छुरे जगत का साई नील वस्तर पहर हुए परवान मलेच तान ले पूजय पुराण अब आखे आका उठा पकरा खाना चोखे उपर किसे ना जाना देखें चोका कड़ीकार उपर आये बैठे पुड आर मत पिटे वे मत पिटे ये अन असाडा फिटे तान फिटे फेड करेन मान जूठे जुली भरेन को नाने के साच ते आये सुच जोवे ता साच पायें पवड़ी चे ते अंदर साबु को फेख नदरे हेट्स चलाएं दा आपे देवड़े आया आपे ही कर्म काराएं दा वड़ो वड़ा वड़ मेदनी सिरै सिर तंते लाएं दा नदरू पठी जे करैं सुल्ताना काउ काराएं दा दर्मंगन पिखन पाएं दा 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 सत्गुरु जी दी पावन पवित्र गुर्बानी दे मुढ विच शिरी गुरु गुरंसेव जी दे आद विच एक सिदांत सत्गुरु गुरु नानक देव जी महराजी ने दिता है चुपए चुपना हो वई जे लाए रहां लिवतार कोई नरंतर लगातार चुप रहे उदे अंदर चुपनी उन्दियो मुख तो चुपए पर मान बोलदा पे है एक होर सिदांत सत्गुरु जी ने दिता है जाब लाग दुनिया रही है नानक केछ सुनिया केछ कही है इनना दोना सिदांता नू एक करके देखना सत्गुरु सिखाउना चुण दे सी के मनुख ने सोचना है कित्थे बोलना है और कित्थे चुप करना है आम तोरते मनुख लोब विचाके जित्थे एदे मनुखता दे सदानत केंदेने के चुपो उनाए दी बुझ दिली है उत्थे लोब विचाके चुपो जानदा ये बुरे पासे तुरना बुरे आई करनी अरे बुरे आदमिया नल संग करना एक गुना मने है खिमा कर देनी फिर बुरा उन्दा देखके चुप रेना भी गुना कोई छोटा नई कोई शक नी स्याने पतवन ते सजना दा विचार है कि जी चिकड विच डुबे वे नूं बाहर कड़ना हो वे ते एक पैर चिकड विच रखना ही पेंदा है किसे नूं चिकड चों बाहर कड़न लई कोई डरदा हो वे मेरे कपड़ें ते चिकड ना पैजावे उकड नी सकेगा शिरी गुरुनानक देव जी महराज जी ने पाई लेना जी दी प्रीख्याई पहला ए लेई सी के एक कॉल चिकड विच डिग पे है प्यार एक कप चिकड विच डिग पे है पाई लेना जी कड ले आए सी सत्गरु दे बचन सन सत्गरु दी दूर द्रिष्टा सी के कदी इना ने मनुखता जो वेकारां दे चिकड विच डुब रही है इना नू कड़न दी ए जिमेवारी गुर्ता गदी दी लेनी है तो खैर सत्गरु जी ने सशलोक अंदर जे नजर मारी एक पासे कर्म कांडी गल्ट राते तुरे होए ने उना नू चैलंज कीता है सत्गरु जी नू इना ने पूतना किया बेताला किया पता नी की की लाचन मेरे गुरु दी चोली बिच पाउन दी कोशिश कीती गुर्णानक देव जी महराजी दी गुर्गदी सत्गरु जी दा इतिहास दस्दा पया कि कितनी आ मुश्कला तती तवी ते बैठना चांद नी दा चाउंक पुत्तर शहीद करबोने परिवार शहीद करबोना क्योंके दुनिया नू चिकड़ विचों कड़न दे ले कुज ते सहार नाई पेंदाए इस शलोक अंदर सत्गरु जी ने साड़े समने एक नक्षा रखिया जरवाने हकूमत दे नशे विच जल्म कर दे लोबी लोक जल्मी दा साथ दिन देने केंदेने दुनिया ते जे लोबी ना उन जल्मी दा होंसला ना पवे जल्मी दा होंसला बदांदेने जे लोबी मनुक पिछे तो फीड़ बैक दे रहे है इस शलोक अंदर सत्गरु जी ने ओ नक्षा पेश किता के हकूमत वाले जबरदास्ती दुनिया तो अपनी मन मर्जी दे कम करांदे लोबी खत्री लोग जीड़े उना दा साथ दिन दे सी एमना बाद विच ब्रहम पोज करन वाला मलक पागो भी इस तरह दा एक अफिसर सी उस वेले सी ते खत्री पर मुके दी हकूमत जिना नू माडे भी केंदे सी उना दा फिसर बनके दुनिया दा खून चूस दा रिश्वत राही सत्ग्रू केने मान स खाने करहने वाज मान स खाने दे आर्थने लोका दा खोन चूसन वाले रिश्वत खोर रिश्वत लेणी के से दा खोन चूसना है आज दुनिया ते एप रेस्ट संसार अंदर बहुत बड़ा एक पाप हो रहे है ओ है रिश्वत खोरी लोब बिचा के मनुक अना हो गया उसनों पता नहीं है के जिस्तों रिश्वत ले रहे हैं प्यारे है ओ दे मासूम बच्चे आंदा तो खून चूसदा पे आए सद्ग्रु केंदे जिड़े रिश्वत खोर मान सखाने लोका दा खून चूसन वाले करहने वाज फिर उना तो डरके उना दे अगे निवाज भी पड़ दे सी शुरी बगाएन तेन गल ताग इना हाक मान दे अगे ए मुनशी बनके शुरी चलों दे पाप गरीबां ते जुल्म कर दे शुरी बगाएन तेन गल ताग ते उना दे गल बेच जने हूँ पहने आउंदा के जालम खत्रियां दे कार बेच जाके ब्रामन शांख बजाउंदे तेन कार ब्रामन पूरा नाद उना पे आवाई होई साद सत्गरु केंदे प्यारे हो जे रिश्वत खोर दे कार जाके तार्मी ने परशादा शक लेया है उने गरीबां दा खून चुसे है तेरे ते भी असर पावेगा एई कारण सी मेरे सत्गरु जीने मलक पागोदा ब्राम पोज ठुकरा देता सी सत्गरु केंदे एक कूडे लोक चूटे लोक चूट दी कमाई कर दे पैने चूट बोल बोल के रुजी कमांदे ने शर्म तर्म का डेरा दूर ना एना कुले शर्म रही ना तर्म रही ना एना नू शर्म हयादा कोई ख्याल तिना एना नुतार में कस दानतां दी समझे जी दा नतीजा की होया सत्ग्रु जी कहन दे प्यारेो नान का कूड रहया पारपूर हर पासे चूठदा बोल बाला एक खतरी उना हकूमत वाले आंदी नौकरी कर दे रिश्वत खोरी राही खून चुसन वाले मथे टिका तेड तो ती कखाई मथे उते टिका भी लोंदे लाकद वाले गेर हुए रांग दी तो ती भी पर हत्विच मानो एना ने शुरी फड़ी होई सी ए रिश्वत खोरी दी शुरी दे नाल जुल्म कर दे पए हकूमत तो डर दे होई निले बस्तर भी पहने होई ते इना हाकमा दे पास इना नू जान दी आगया भी ने सी ए लोग बे चाके उना दी नौकरी ना रोजी डोटी चलों दे मलेश भी कहन दे उना दे पराणा नू पूझ दे पर प्राणा अंसार चल दे ने सी ते ए इत्थों तक डर गए सन के एना ने बकरा भी जिदो मुसिल्मान शरा अंसार बनोना शुरू कर देता सी मुसिल्मान शरा अंसार बकरा हलाल करके चौका पोच के लिप के कार कड दे कोई हाथ ना लावे कोई पिटे न ए अन जिसनुए पवित्र मन्दे पर आप मन्दे कर्म कर दे सत्गरू केंदे प्यारे हो जे अंदर सोच होवेगी तां साचावेगा पर होवे कि में जे पौडी दी सोची पहजावे के वाहिगरू सब बल देख रहे है चिता है अंदर सब को अपनी नजर वेच सब नू चला रहे है अप पी वड्याइन देंदा है वड्याइन देनवास थे ओई जे कर्म करा देंदा है इस रिष्टी थे सब तों बड़े वाहिगरू ने जीने सारे नू तंदेल आया हुए है ओ तो डर दे रहे है नदर उ पठी जे करे सल्ताना काउ कराएंदा जे ओ दी पुठी नजर वजावे एक राजा काही बन जानदा है काही तों भी अगे ऐसा मंगता जीनू खार भी नहीं पेंदी खैर भी नहीं पेंदी जिसनू कावी खान नहीं मिलदा तो खैर वाहि ग्रूपर में शर्दा पह एए इस पाउडी अंदर दिता है लोबी दे अंदरो लोब मिठ सकदा है जे रब दा डारो वे जुल्मी दे अंदरो जुल्म खत्मो सकदा है जे रब दा पह हो वे अज समा मंग कर दा है आन वाली जनरेशन अंदर हर माँ हर पिता बच्पन तो ही रभी पैप पैदा करे तांके बच्चा कूड़ दे रस्ते ते ना तूर सके असी जदों बच्चा गल्ट कम करे उसनों डांट दे हां उसनों चिड़क दे हां सगों बच्चा होर ने डर हो जन्दा है बजाए के असी अपना डर देन दे रभी पैस खाईए ओ मिलेगा केबल ते केबल गुर्बानी दी वीचार राही ए गुर्बानी वीचार परसार अलेक्टरानिक मीडिये राही गुर्ब सिखान दे करां तक पहुंचाईए पुलान चुकान दी खिमा फते गजाना जी वाई गुरू जी का खाल सा वाई गुरू जी की फते अज दे प्रोग्राम दे स्पॉंसर हन बेबी मनमोहनी कोर जी गिल अर्दास है कि प्रमात्मा उन्ना नू नामदान अते कारोबार बिच चड़ियां कला बक्षिश करन साथे सुनन वालेयां दी पार्टिस्पेशन दा स्वागत है सिख वेल्यूज नू उजागर करन वाले प्रोग्राम असी लगातार बनावांगे जी में की इंटर्व्यूज विद प्रॉमिनेंट सिख पर्सनेलिटीज, टॉक्स अन डिसकुशन्स रागात अधारत गुर्बानीदार रस्पिन्ना कीर्तन टैलेंटिट सिख इन ओल फिल्ड अव लाइफ विल बी प्रोग्रेक्टेड इस प्रियोजन वेच साड़ा कोई निजी स्वारत नहीं है तिना ही कोई दिखावा अपनी कौम सिख पंसदी सेवाहित इनिकाज या फर्जदा करन दा एक तरला है